Hello guys, welcome to Thugtales 360। बात करते हैं डीसी के फ्यूचर के बारे में and the future is bright. पहले ही बोल देता हूँ कि ये ब्लैक एडम का मूवी रिव्यू वीडियो नहीं है, लेकिन इसमें स्पॉयलर्स भरे हुए हैं, तो अगर आपने ब्लैक एडम नहीं देखा है तो पहले मूवी देख लो, उसके बाद ये वीडियो देखना। So let's talk about the future of DC. Finally the much awaited movie Black Adam release हो चुकी है। मुझे याद भी नहीं है कि लास्ट टाइम मैं कब इतना एक्साइटेड था डीसी के किसी भी मूवीज़ के लिए। भाई डीसी ने काम ही ऐसा करके रखा था, अब तक सिर्फ डिसअपॉइंटमेंट ही मिला है। लेकिन अब आ गए हैं ड्वेन the rock Johnson, जो कि सिंगल हैंडेडली डीसी को सर्वाइव करने में लगा हुआ है एंड मार्वल को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए भी रेडी है। मैं कोई मार्वल हेटर नहीं हूँ, लेकिन रिसेंटली मून नाइट को छोड़ के ऐसी कोई भी ढंग की मूवी या फिर सीरीज़ पे इन्होंने काम ही नहीं किया है। अब रिसेंटली खत्म हुई she Hulk को ही देख लो। खैर आप बात करते हैं डीसी की। जब डीसी की बात होगी तब सुपरमैन की बात होगी, और जब सुपरमैन की बात होगी तब हेनरी कैविल की बात ज़रूर होगी। सालों साल फैंस ने मैन ऑफ स्टील 2 के लिए वेट किया है, एक झलक तक पाने के लिए वेट किया है हेनरी कैविल का। सजाम में क्या हुआ था ये आप सबको पता है, और ऐसा लग भी रहा था कि वार्नर ब्रदर्स को भी कोई इंटरेस्ट नहीं है हेनरी कैविल को फिर से कास्ट करने का। शायद इन्होंने नया सुपरमैन तलाश करना भी शुरू कर दिया था। लेकिन फिर आते हैं the rock, जिन्होंने फैंस की डिमांड सुनी एंड सच में Henry Cavill is back as Superman. भाई मतलब यही तो चाहिए था, दिल को सुकून मिला कि कुछ तो अच्छा काम किया इन्होंने। प्रमोशन के टाइम पे ही ड्वेन जॉनसन ने यह टीज़ किया था कि हेनरी कैविल वापस आ रहे हैं एंड यहाँ तक बोला कि 6 साल के लिए वो हेनरी कैविल को वापस ला रहे हैं, बाकी बाद में देखा जाएगा। भाई इसे कहते हैं पावर। सलाम है आपको रॉक भाई। मतलब इन्होंने सही कहा था, hierarchy of power in DC universe is about to change.
The hierarchy of power in the DC universe is about to change.
कहानी यही नहीं रुकती। अब अगर रिपोर्ट्स की माने तो डीसी का एक्सटेंडेड फ्यूचर काफ़ी ब्राइट लग रहा है। सबसे पहले फिर ड्वेन जॉनसन ने ही Black Adam versus Superman movie की बात की है। भाई सोच रहे हो क्या होने वाला है। एंड उसके बाद स्टूडियो ने फाइनली प्लानिंग करना शुरू कर दिया है much much awaited movie Man of Steel part 2 के ऊपर, and obviously with Henry Cavill as Superman. इसी बात पे एक लाइक तो बनता है यार। मूवी को डायरेक्ट करने के लिए कुछ डायरेक्टर्स भी शॉर्टलिस्ट किए गए हैं। मिशन इम्पॉसिबल 7 के director Christopher McQuarrie, then Suicide Squad and Peacemaker के डायरेक्टर जेम्स गन भी लिस्ट में शामिल है। तो थोड़ा बहुत तो पेस ले रहा है डीसी। अगर आप सोच रहे हो कि कहानी यही खत्म होती है तो नहीं, और भी है। The Batman के सक्सेस के बाद डायरेक्टर मैट रीव्स अब प्लानिंग कर रहे हैं डार्क नाइट यूनिवर्स को एक्सपांड करने का। सो ऑब्वियसली बैटमैन 2 भी लाइन पे है। इसके बाद एक्वामैन एंड फ्लैश की मूवी वंडर वुमन 3 की भी प्लानिंग चल रही है। बस फ्लैश मूवी का इशू शॉर्ट हो जाए, ये मूवी भी बवाल करने वाली है। बस इजरा मिलर कुछ नया बवाल ना कर दे। और इन सब के बाद Joker 2 already in making में है, जहाँ जोक्विन फीनिक्स फिर से रिटर्न कर रहे हैं जोकर के रोल में एंड लेडी गागा दिखेगी हार्ली क्विन के रोल में। अब फाइनली ऐसा लग रहा है कि इतने सालों की जो गड़बड़ी की है डीसी ने, वो थोड़ा ट्रैक पे आ रही है। एटलीस्ट सुपरमैन को वापस ला के तो भाई काफ़ी गलतियां उन्होंने ठीक कर ली है, मतलब 7 खून माफ़ है भाई। और शायद मार्वल को टक्कर देने के लिए भी पूरी तैयार दिख रही है डीसी। आपके क्या थॉट्स है इसमें कमेंट करके ज़रूर बताना। So that's it for this video. अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना, चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हम ऐसे ही मूवी रिलेटेड टॉपिक्स पे बात करते रहते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट।